नमस्कार दोस्तों, मैं Pooja Yadav Being Organic से jaivikkheti और बागवानी में आपकी साथी। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, मस्त हैं और jaivikkheti में अपना अपना योगदान ज़रूर दे रहे हैं। दोस्तों, योगदान छोटा हो या बड़ा, देना ज़रूरी है। चाहे वो योगदान आप अपने परिवार के लिए jaivik सब्जियां उगाकर दे रहे हों अपनी छत पर, या किसान भाई बड़े पैमाने पर jaivikkheti करके दे रहे हों, लेकिन योगदान देना ज़रूरी है। तो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आप सभी jaivikkheti में अपना अपना योगदान ज़रूर दे रहे हैं। दोस्तों, आज का वीडियो भी jaivikkheti से ही रिलेटेड है और ये है jaivik kitnashak पर, जो है agniastra. आज हम agniastra से रिलेटेड डिटेल में बातचीत करने वाले हैं। एक किसान भाई ने मुझे Comment भी छोड़ा था कि नरमे की फसल पर आई हुई सफ़ेद मक्खी या रस चूसक कीटों से कैसे बचाव किया जाए। भाई साहब, आप ये वीडियो ज़रूर अंत तक देखिएगा, आपको बहुत हेल्पफुल होगा। agniastra से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन, कैसे बनाना है, कैसे उपयोग करना है, क्या इसे स्टोर किया जा सकता है, किन किन फसलों पर इसका उपयोग किया जा सकता है, ये सारी जानकारी आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो में अंत तक बने रहिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए शुरू करते हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। क्या है agniastra? agniastra एक jaivik kitnashak है। इससे पहले हम neemastra और ब्रह्मास्त्र पर बात कर चुके हैं। आज हम डिटेल में agniastra पर बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, आप जब रासायनिक खेती कर रहे होते हैं तो आप सारी चीज़ें बाज़ार से ख़रीदते हैं, बहुत ज़्यादा पैसा देकर ख़रीदते हैं। और जब आप jaivikkheti की बात करते हैं तो आप jaivik खाद हो, jaivik kitnashak हो, चाहे सूक्ष्म तत्व हो, जो भी हो, व्हाटएवर जो भी आपको खेती में लगता है, वो सभी चीज़ें आप स्वयं अपने घर पर तैयार कर सकते हैं बिना किसी लेबर के, अपने परिवार की सहायता से, घर में मिलने वाली चीज़ों से। मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं आपके साथ वो सारी डिटेल्स प्रॉपर तरीके से Share करूं जिससे आपको jaivikkheti करने में सहायता मिले, आप में आत्मविश्वास आए कि नहीं, हम jaivikkheti शुरू कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में agniastra पे बात होने वाली है। agniastra किन कीटों पर काम करता है? दोस्तों, स्पेशली ये रस चूसने वाले कीटों पर, छोटी सुंडियों पर, रेड बेटल पर, फल छेदक पर, तना छेदक पर, इस तरीके की जो भी बीमारियां आपकी फसल पर आती है, ये उन सभी बीमारियों पर काम करता है। सिर्फ हमें ध्यान ये देना होता है कि हम सही समय पर उपचार शुरू कर दें, हम देरी ना करें। यदि आपको दो परसेंट भी लगता है कि नहीं, मेरी फसल पर यह प्रकोप आ सकता है, आप तुरंत jaivik kitnashak बनाकर उसका स्प्रे शुरू कर दीजिए। बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं आता है और किसी भी तरीके का कोई साइड इफ़ेक्ट आपकी फसल पर नहीं होता है। तो अगर आप कीट के आने के पहली अवस्था के भी पहले अगर jaivik kitnashak का स्प्रे शुरू कर देंगे तो आपकी फसल पूरे तरीके से बच जाएगी।
तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं agniastra में लगने वाली सामग्री की। आपको सबसे पहले लगने वाले हैं नीम के पत्ते, वो भी पाँच किलो। पाँच किलो नीम के पत्ते आपको लगेंगे। दूसरी चीज़ आती है गौमूत्र। गौमूत्र आपको देसी गाय का लेना है, वो भी बीस लीटर। दोस्तों, अगर आपके पास गौमूत्र की जगह वेस्ट डिकम्पोज़र है तो आप उसका भी उपयोग कर सकते हैं, उससे भी आपको बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। तो आपको लेना है बीस लीटर गौमूत्र। उसके बाद आता है तंबाकू पाउडर। तंबाकू आप सभी ऑलमोस्ट जानते होंगे, तंबाकू पाउडर ब्राउन कलर का होता है, जो नॉर्मली पहले के टाइम में खाया जाता था। आज भी बहुत से लोग इस गंदी लत के शिकार हैं। तो जी हाँ, वही तंबाकू पाउडर आपको लेना है 500 ग्राम। फिर आपको लेनी है तीखी हरी मिर्च, बहुत ज़्यादा तीखी होनी चाहिए, जिसे आप लौंगी मिर्ची भी बोलते हैं, छोटी-छोटी आती है। तीखी हरी मिर्च लेनी है, वो भी लेनी है आपको 500 ग्राम। इसके बाद लहसुन की चटनी, वो लेनी है 250 ग्राम। मैं सामग्री एक बार रिपीट कर रही हूँ, आप चाहे तो आप नोट कर लीजिए, आगे के लिए अच्छा रहेगा। नीम के पत्ते 5 किलो, गौमूत्र देसी गाय का 20 लीटर, अगर गौमूत्र नहीं है वेस्ट डिकम्पोज़र का भी उपयोग कर सकते हैं। तंबाकू पाउडर 500 ग्राम, तीखी हरी मिर्च 500 ग्राम, लहसुन की चटनी 250 ग्राम। आई होप आपने नोट कर लिया हो। ये सारी चीज़ें हमें लगने वाली है। अब हमें क्या करना है, हमें हरी मिर्च, लहसुन और नीम के पत्ते, इन सभी का बारीक फाइन पेस्ट या यूँ कहिए चटनी बना लेनी है। जो भी चीज़ आपके पास अवेलेबल है, मिक्सर ग्राइंडर है उसमें बना लीजिए, खलबत्ते में बना लीजिए, जो भी आपके पास है आप उसमें प्रॉपर तरीके से इसकी चटनी बना लीजिए। हरी मिर्च, लहसुन, नीम के पत्ते, सभी को आपने अच्छे से पीस लिया है। उसके बाद में जो तंबाकू पाउडर है, ये सारी चीज़ें आपने लेकर जो गौमूत्र या वेस्ट डिकम्पोज़र आपके पास है उसमें डाल देना है। उसमें डाल के आपको इसे मध्य आंच पे उबालना है मिट्टी के बर्तन में। जो सारी चीज़ें हैं उनका आपने फाइन पेस्ट बना लिया है, उसमें तंबाकू पाउडर भी मिला लिया है और गौमूत्र या वेस्ट डिकम्पोज़र जो आपके पास अवेलेबल है आपने उस पर इन्हें मिट्टी के बर्तन में मध्य आंच पर उबालना है। लगभग दो उबाल आपको लेने हैं। उस बीच में ये चीज़ें अच्छे तरीके से उबल जाएगी, लेकिन चीज़ें सारी आपको धीमी आंच पर करनी। ऐसा नहीं है कि फटाफट फ्लेम ऑन कर दिया या फटाफट जला दिया और हो गया काम, ऐसा नहीं है। धीमी आंच पर पकने दीजिए उसे, उसका पूरा अर्क हमें उतारना है, तभी हमारा agniastra कंप्लीट होगा। एक बार दो बार उबाल आपने ले लिया है, उसके बाद उसे आंच से उतार लीजिए और 48 घंटों के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। 48 घंटों के बाद इसे ढकना न भूलें, कपड़े की सहायता से आप इसे कवर करके रख दीजिए और 48 घंटों बाद इसे छानकर आप उपयोग में ला सकते हैं। इस बीच में आपको लगातार दो से तीन बार आपका जो मिश्रण है उसको लकड़ी के डंडे की सहायता से हिलाना है। हिलाना ना भूलें, अच्छे से मिक्स होना बहुत ज़रूरी है। तो 48 घंटों के बीच में दो से तीन बार आप उसे लकड़ी के डंडे की सहायता से अच्छे से मिक्स कर दीजिए।
48 घंटों बाद आप इसे कपड़े की सहायता से या छलनी से, जो भी आपके पास अवेलेबल है, उससे छान लीजिए। आपका agniastra पूरे तरीके से रेडी है काम करने के लिए। अब इसे यूज़ कैसे करना है दोस्तों, अगर आपने पाँच लीटर agniastra लिया है तो 200 लीटर पानी आपको लेना है और ये एक एकड़ में स्प्रे करने के लिए सफिशिएंट होता है। मतलब 200 लीटर पानी के साथ में आप 5 लीटर agniastra का उपयोग करेंगे एक एकड़ की फसल के लिए। अच्छे से स्प्रे करना है, अपने पौधों को पूरे तरीके से नहला देना है। अगर आप इस तरीके से इसका उपयोग करते हैं तो मैं आपको श्योरिटी देती हूँ कि जो भी तना छेदक कीट या पत्ते खाने वाले या जो सफ़ेद मक्खी या जो छोटी सुंडियों का प्रकोप आपकी फसलों पर होता है वो पूरे तरीके से ख़त्म हो जाएगा। अच्छा, ये कीटनाशक का काम तो करेगा ही करेगा, साथ में ये आपके जो फसल है, आपके जो पौधे हैं उन्हें पोषक तत्व भी प्रदान कर रहा है, क्योंकि इसमें गौमूत्र है। इसमें गौमूत्र ना ले रहे हैं तो वेस्ट डिकम्पोज़र है। ये दोनों चीज़ें आपकी फसल के लिए बहुत लाभदायक है। तो आप जब चेंजेस देखेंगे तो आपका कीट तो डिस्ट्रॉय हो ही रहा है, कीट तो आपका ख़त्म हो ही रहा है, साथ में आपकी फसल को पोषक तत्व मिलने से जो एक फसल में एक ब्राइटनेस, एक जो चमक, एक जो हरापन आपकी फसल में आएगा वो आप खुद ही देख पाएंगे, खुद ही विजिबल होगा। और जब फसल हेल्दी होती है फ्रेंड्स तो उस पर कीटों का प्रकोप अपने आप नेक्स्ट टाइम से कम हो जाता है। तो इस तरीके से आप agniastra का उपयोग कीजिए, बहुत इजी है। पाँच लीटर agniastra दो दो सौ लीटर पानी में मिक्स करके आपको यूज़ करना है। आपकी जो भी फसल पर कीट आया है, चाहे वो सब्जी हो, चाहे कोई अनाज हो या दूसरी जो भी फसल आप ले रहे हैं। I hope आपको विधि अच्छे से समझ में आ गई हो कैसे यूज़ करना है। अच्छा, अगर आपने neemastra का प्रयोग किया है, कई बार दिमाग में डाउट रहता है इंसान के कि मैंने neemastra का उपयोग किया था, क्या अब मैं agniastra का उपयोग कर सकता हूँ? बिल्कुल आप कर सकते हैं। आप इन दोनों चीज़ों को एक हफ्ते के गैप में चलने दीजिए। आपने एक बार neemastra का स्प्रे किया है, एक हफ्ते का गैप लीजिए, फिर आप agniastra का स्प्रे कीजिए। इससे मैं गारंटी देती हूँ कि आपकी फसल पर किसी भी तरीके का कोई कीट नहीं आएगा। जो आया भी है वो पूरे तरीके से ख़त्म हो जाएगा और फसल को जो पोषक तत्व मिलेंगे वो तो अपने आप में सोने पे सुहागा का काम करने वाले हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से आप neemastra, अग्नि, agniastra, brahmastra, इनका कॉम्बिनेशन बनाकर अपनी फसलों पर यूज़ कीजिए। इन तीन चीज़ों के अलावा आपको किसी और चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं। सिर्फ आपको तरीका पता होना चाहिए, आपको सतर्क होना चाहिए कि मेरी फसल पर कीट आने वाले हों उसके पहले ही मैं सारी तैयारी करके रख लूँ। कोई मेजर खर्चा नहीं होना है। लहसुन, हरी मिर्ची, इसमें क्या खर्चा होगा आपका? कई किसान तो खुद ही उगाते तो उनके पास ऑलरेडी ये चीज़ें होती है। अच्छा, अगर मैं इसको आ, स्टोर करके रखने की बात करूं तो आप तीन महीने तक इसे स्टोर कर सकते हैं। तीन महीने से ज़्यादा आप इसको स्टोर करके नहीं रख सकते हैं। तो कोशिश कीजिएगा कि आप तीन महीने के अंदर ही इसे पूरा उपयोग कर लें।
तो दोस्तों ये हो गई कंप्लीट जानकारी agniastra के ऊपर, बनाना कैसे है, यूज़ कैसे करना है, किन किन फसलों पर यूज़ कर सकते हैं, ये पूरी जानकारी हमने कवर की है। इसके अलावा भी अगर आपके कोई डाउट है या आपकी किसी पर्टिकुलर फसल पर कोई कीट आया हुआ है या आपकी फसल के साथ कोई परेशानी चल रही है, पत्ते पीले पड़ रहे हैं, जो भी जानकारी आप चाहते हैं या जिस भी फसल की jaivikkheti करने के बारे में कंप्लीट जानकारी चाहते हैं, आप हमें Comment बॉक्स में बताइए। हम प्रॉपर तरीके से बिना खर्च के आप खेती कर सके वो सारी चीज़ें आपके साथ में Share करेंगे। जो भी मेरे किसान भाई jaivikkheti कर रहे हैं, please it's a humble request, मेरी आपसे विनती है कि आप Comment बॉक्स में लोगों के साथ Share कीजिए कि हाँ हम jaivikkheti कर रहे हैं और इसके परिणाम बहुत अच्छे हैं। जब आप बोलेंगे तभी दूसरे किसान भाई भी प्रोत्साहित होंगे। तो मैं उम्मीद करती हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो समझ में आया हो, पसंद आया हो। अगर पसंद आया है तो अपने किसान भाइयों के साथ ज़रूर Share कीजिए। इन वीडियोस की ज़रूरत हर उस किसान को है जो jaivikkheti करना चाहता है। तो मैं उम्मीद यही करूँगी कि आप अपने जो भी सर्कल में किसान भाई हैं, जो भी ग्रुप्स हैं, वहाँ पर Share करें और लोग इसे ज़्यादा से ज़्यादा देखें, ज़्यादा से ज़्यादा समझें। जब समझेंगे तभी वो उसे उपयोग में लाएंगे। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरीके के वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। Thank you.